इस बार क्या काम आएगी लालू की संजीवनी बूटी, लालू परिवार की शिकस्त या सियासी वैक्सीन नमस्कार स्वागते आपका स्पेशल रिपोर्ट में आप देख रहे है कैपिटल टीवी बिहार और मैं हूँ आपके साथ सुष्टी में थान बिहार में लैंड फोर्ट जॉप का मामला एक बार फेरत पूल पकड़ चुका है उधर आया सीटीसी घुटाला भी लालू परिवार के गले की फास बंता जा रहा है जिसमें ना सिर्फ लालू बलकि लालू के रिष्टेदारों के घर भी चापे मारी शुरू हो चुकी है इस सब के बीश सवाल ये उट रहा है कि इन चापे मारी का सर बिहार में क्या रग लाएगा मगर इन सवालों के जवाब ढूने से पहले इतिहास खंगाल कर देखा जाए तो ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है जब लालू के लिए ऐसे मामले परिशानी का सबब बन रहे हो इससे पहले भी लालू यादव और उनके विश्टेदारों का एडी से गेहरन आता रहा है मगर इसके बावचूर भी तमाम अटकले लालू की हस्ती क्यों नहीं मिटा पाए और अगर ऐसा है तो क्या हर बार की ही तरा इस बार भी लालू बच पाएंगे या इस बार इडी के फुल प्रूफ तैयारी के सामने लालू की किस्मत खुटने टेक देगी ये समझने के लिए पूरे मामली को तफसीर से चाहते है सजर से भी नहीं बिखरा आर जेडी क्या था उस वक्का सियासी गेब लालू प्रसाद यादव, राबडी देवी और उनके परिवार के सदस्यों का पिछले धाई दशक से CBI, ET और IT जैसी सेंटरल एजंसियों से करीब करिश्टरा है इन एजंसियों की कई बार सक्रिता बढ़ती है तो लालू यादव के परिवार के मट्या मेट होने का दर सताने लग जाता है ताजा मामले में भी जमीन दो और नौकली लोकेस में लालू परिवार की राजनेतिक हैसियत निस्तना बूध होने की नौबत सामने आ रही है इसका थोड़ा वत असर दिखने को भी मिल रहा है लेकिन सच ये भी है कि पुराने समय में हर संकट के साथ लालू यादव का परिवार पहले से कई अधिक मस्पूत हुआ है आज तो हालत ये है कि लालू के परिवार में तेश परता यादव को छोड़ तकरीबन सभी केंद्रे एजर्जियों के जाच के दायरे में है इसके बावजूद बिहार की राजनीती की धूरी भी लालू यादव का परिवार ही बना हुआ है ऐसा इसलिए कहा रहे हैं क्योंकि जब लालू यादव चारा घुटाले में जेल गए उसी वक्त सियासी सुई उल्टी घुमने लगी उस समय लालू के परिवार में कोई भी लालू की जगा पार्टी की कमान सम्हालनी के लायक नहीं था सियासी गल्यारे में विरोधी पार्टिया पहले ही आजड़ी के बिखर जाने की अटकले लगा कर खुशी मना रही थी वो एक ऐसा वक्त था जब लालू की गैरहासरी में पार्टी को एक जोट रखना मुश्किल हो गया था लेकिन ये वक्त का तक आज़ा था कि उस वक्त चग्दानन सिंग और अब्दुल बारी सिद्गी जैसे कद्दा वरनेता भी जेल गए और लालू के शारे पर बिना नानुकुर किये राबडी देवी को सीम स्विकार कर लिया इस तरह आज़ेडी बच गई और अगले दस साल तक जाबडी देवी ने मुख्यमंत्री के रूप में बिहार की कमान समभाली कईना कई लालू को जेल जैसे मुश्किल वक्त ने बहुत से चीज़े मस्पूत करने का मौका दिया तो वही सजा भी लालू के तेवर कम नहीं कर पाई लालू यादव को जब चारा घुटाले के मामली में सजा हुई तो फिर ये लगने लगा कि आज़ेडी का अब उभर पाना संभव नहीं पर यहां भी अनुमान गलत हुआ अपनी राजनेती से लालू ने अपने धुर विरोधी और कभी साथ रही नितीश कुमार को पटा लिया 2015 के चुनाव में नितीश की पार्टी जेडियो और लालू की पार्टी आरजेडी के साथ चुनाव लगने का फैसला कर लिया संयोग से उस वाक्त कॉंग्रिस ने भी साथ देनी में हामी भर थी वहीं जब RSS प्रमुक मोहन भागवत के आरेक्षन की समिक्षा वाला बया ने सामने आया तो उसे लालू ने अपने पक्ष में मोड लिया लालू ने अपनी सियासी बिसात को ऐसा सेट किया कि जनता को लगने लगा कि RSS और पीचेपी के लोग आरेक्षन समाप्त करना चाते हैं बाजी पलच गए और तीन दलोग के महागण बंदन ने बिहार में सरकार बना ली यही नहीं 2015 के बिहार विधान सवचनाव में भी लालू के कारण ही पीचेपी की लीडर्शिप वाले NDA को मात खानी पड़ी थी अखिर क्यों नहीं मिच पाती लालू प्रसाद यादव की हस्ती इतने उठक पठक के बावजूद भी लालू कैसे बच जाते हैं यह समझने के लिए बिहार की संप्रदाई गणित समझी है लालू यादव पिछड़े समास से हैं तो वही बिहार में अतिपिछड़ा और पिछड़ा वर्ग की अबादी तकरीबन 52 फीसद है इसमें आकेले लालू की जाती यादव विरादरी के 16 फीसद से जादा लोग है इसका सीधा सीधा मतलब ये निकलता है कि 2015 में यादवों के एक मुष्ट वोट आरजेडी को मिले और नतीश को भी कुर्मी कुषवाह के वोट हासिल हुए साथ ही लालू ने पसमांदा समाच को अपने साथ किया तो इसी पैटन पर दलितों को दो तपके में बाट कर महा दलित समाच को अपने पक्ष में करने में कामिया भी हासिल कर ली इस तरह समय के त्रूप से तकरीबन 40 प्रतीशत वोटों पर महा गडबधन ने कबजा जमा लिया और लालू की पकड अब भी वोटों पर बरकरा रही हलाकी ताजे मामले में लालू के लिए परिशानिया गहरा सकती है लालू यादव के ताज़ा ट्वीक ने गिरफतारी के दर को साफ दर्शा दिया है जिसमें लालू यादव ने बयान दिया कि आधार हिन मामलों में आज उनकी बेटियों नातियों और कर्वती पुत्रवधू को भाचपाई ईटी ने 15 घंटों से बेठा रखा है इसला आरज़ेडी सुप्रीमो लालू प्रसादी आदव ने अपने इस पयान से बड़ा एमोशनल कार्ट खेला है वहीं ये भी कया से लगाए जा रहे हैं कि भिष्टाचार के आरोपों से घिरे लालू के परिवार सब्ता में आते ही सवालों के घिरे में आ जाते हैं ऐसे में आरज़ेडी का मानना है कि बिहार में नितिश कुमार्स ने लालू के से हाथ क्या मिलाया केंद्रे एजंसिया लालू के खिलाफ एक बार फिर एक्टिव हो गई हलाकि बिज़ेपी का क्याना ये भी है कि ये कानून की प्रक्रिया है जब जुल्म होगा तो कारवाई भी होगी इसका पक्ष बिपक्ष से कोई नाता नहीं वहीं एजंसियों की इस कारवाई के पीछे की मनशा को आजेरी समेत लालू ने सही तरह से भापा है जहां अब लालू के मन में एक ही सवाल चल रहा है कि लगा भ्रष्टचार का दाग हटाए कैसे जहां एजंसियों की कारवाई से लालू का पूरा कुनबा डिस्टरब्ड है तो तेजस्वी आदव को सम्मन भिषने के बाद आप पार्टी की नसरे लालू यादव पर है क्या इस भार भी पिछले मामलों की तरह लालो यादव पर कसा शिकन जाप, पार्टी और लालो यादव की सियासी ताकत बनेगा, एक पर फिर से कोई कुटनी तिक जीत हासल करने में मददगार सावित होगा, या फिर इस पार चौफ और लाइन के जिन के सामने लालो यादव कर स्केट मैच एक काम नहीं आएगा, इसी के साथ मैं लूँगे आप से जाजब, बाके मुद्धों पर तमाम जानकारी के लिए देखते रही है, कैप्टर टीव बिहार